Hello everyone, I am Amit Tiwari from tiwari.net और ये है गूगल एड सीरीज का नाइन्थ पार्ट। आज के इस वीडियो में हम Performance Max टाइप के Google Ads बनाना सीखेंगे। Performance Max, जैसा कि नाम से पता चल जाता है, इनका टारगेट है मैक्सिमम एड परफॉर्मेंस आपको प्रोवाइड करना। ये गूगल के एआई इनेबल्ड एड टाइप है, जिसमें गूगल का खुद का machine learning algorithm, AI algorithm आपके एड को बनाता भी है, टारगेट भी करता है, रन भी करता है। लेकिन अगर सब कुछ एआई कर लेता है तो फिर हम आज की वीडियो में करने क्या जा रहे हैं? वेल, ये एड कैंपेन भले ही एआई पर चलता है, लेकिन इसमें बेसिक इंफॉर्मेशन डालना, इसमें इंपॉर्टेंट सेटिंग्स करना, ये हमारा काम है। और अगर आप इसे सही से ना करें तो ये सबसे अच्छा तरीका है आपके पूरे के पूरे एड बजट को खत्म कर देने का बिना किसी रिजल्ट के। Performance Max कैंपेन महंगे कहे जाते हैं, ये महंगे हैं नहीं, इन्हें महंगा कहा जाता है क्योंकि मोस्टली इसकी सेटिंग्स लोग गड़बड़ कर देते हैं। इसलिए आज के इस ट्यूटोरियल में हम देखेंगे Performance Max कैंपेन को सही से बिल्ड करना, क्या सावधानियां रखनी चाहिए, कैसे बिना पूरे बजट को आग लगाए आप Performance Max कैंपेन को यूज कर सकते हैं। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर और बनाते हैं Performance Max एड। सो हम आ चुके हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर और अब हमें बनाना है Performance Max टाइप का कैंपेन। सो क्लिक करते हैं क्रिएट बटन पर। कभी रंग बिरंगा बटन, कभी ये कलर वाला बटन चलता रहेगा। वैसे अगर आप ध्यान दें तो जब आप इस बड़े से बटन पर क्लिक करते हैं प्लस वाले पर, तो यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिखाई देते हैं, campaign, ad group, search keyword और कन्वर्जन एक्शन, राइट। बहुत सारे ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। बट जब आप यहाँ पर क्लिक करते हैं कैंपेन विंडो पर आने के बाद, तो आपको सिर्फ एक ही ऑप्शन दिखाई देता है, न्यू कैंपेन या फिर लोड कैंपेन सेटिंग, यानी कि किसी और कैंपेन की सेटिंग्स लेकर आप नया कैंपेन बना देते हो। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि अभी हम कैंपेन ऑप्शन के अंदर है, राइट। यहाँ पर ये जो बटन है ये कहाँ रह रहा है? ये इस कैंपेन नाम के मोहल्ले के अंदर रह रहा है। तो इसीलिए जब यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है वो सिर्फ कैंपेन का ही मिलता है। लेकिन ये जो है ये आगे नगर निगम लेवल पर रह रहा है, ये बटन जो है बड़ा सा ये बाहर है, मोहल्ले से बाहर है। तो इसीलिए ये कैंपेन का ऑप्शन भी दे रहा है, एड ग्रुप का ऑप्शन भी दे रहा है, सर्च कीवर्ड का ऑप्शन भी दे रहा है और कन्वर्जन एक्शन का ऑप्शन भी दे रहा है। तो एक छोटा सा डिफरेंस है जो याद रखने की जरूरत है। मे बी कहीं इंटरव्यू में पूछ लिया जाए। वर्किंग एनवायरनमेंट में कोई ऐसा खास फर्क नहीं पड़ता है, आपको जो भी ऑप्शन चाहिए वो यहाँ पर आप सर्च कर ही सकते हैं। ओके, सो हम अगेन क्लिक करते हैं इस बड़े से बटन के ऊपर और फिर क्लिक करेंगे कैंपेन बटन के ऊपर। फिर से थोड़ी देर वेट करना पड़ेगा और थोड़ी देर में आपको ये बटन दिखाई देने लगेंगे। आपको यहाँ पर क्लिक करना है create a campaign without goals guidance. Always remember, हम ये वीडियो ट्यूटोरियल कर रहे हैं, इसीलिए हम बार-बार इस ऑप्शन को सिलेक्ट करते हैं ताकि हम सारे ऑप्शंस को एक बार में आपको दिखा सकें। लेकिन जब आप काम करेंगे तो आप इन sales, leads, website traffic, promotion, awareness, consideration and ये जो लोकल स्टोर विजिट वाली एड है, इनको बना सकते हैं आप। इन सभी के बारे में आगे लास्ट में वीडियो के अंत में भी बात कर लेंगे, तो कोई परेशान होने की जरूरत नहीं है। तो एक बार हमने क्लिक कर लिया है create a campaign without goals guidance नाम के बटन के ऊपर और उसके बाद हम नीचे आते हैं और यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं Performance Max. बहुत ही स्पेशल टाइप का एड कैंपेन है।
इस पर क्लिक करते हैं Performance Max पर, और इसके बाद आपको नीचे ऑप्शन कुछ और दिखाई देते हैं। सबसे पहले यहाँ से आपसे पूछा जा रहा है कि कन्वर्जन का गोल क्या है, राइट, क्या आप करना चाहते हो इस कैंपेन के जरिए। तो यहाँ पर ऑलरेडी एक कन्वर्जन गोल सिलेक्टेड है परचेज लेवल का, हम इसी को सिलेक्ट रहने देते हैं। और इसके बाद हमें देना है वो यूआरएल जहां पर लोग जाएं आपके ऐड पर क्लिक करने के बाद, है ना, यानी कि लैंडिंग पेज क्या होगा। सो, हमारा जैसे कोर्स आने वाला है तो हम उसका लैंडिंग पेज ही ले लेते हैं, aim dot amit tiwari dot net. अभी मुझे एग्जैक्ट लैंडिंग पेज याद नहीं है, लेकिन हम एक एडवांस लेवल का डिजिटल मार्केटिंग कोर्स लॉन्च कर चुके हैं जिसमें आपको दो ऑप्शन मिलते हैं। Basically if you are very new you can join the basic course, otherwise you can also join the advance course. So let's click on join advance course here. So ये हमारे एडवांस्ड वर्जन का लैंडिंग पेज हमें यहाँ पर मिल चुका है, इसे हम कॉपी कर लेते हैं, कट, एंड देन इसके बाद यहाँ पर हम आ जाते हैं इस फाइनल यूआरएल वाली जगह पर, उस यूआरएल को पेस्ट कर देंगे और इसके बाद क्लिक करेंगे कंटिन्यू बटन पर, राइट। बड़ा ही एडवांस लेवल का हमने पूरा सिलेबस सेट किया है। It's the highest quality syllabus right now in the market, because तीन चार ब्रांड के सिलेबस तो मैं खुद ही सेट कर रहा हूँ। सो I know इससे ज़्यादा कहीं कोई डिटेल नहीं जा रहा है। To be honest it's not for kids. अगर आपने एक दो साल मार्केट में काम किया हुआ है या आपने कोई बहुत ही डिटेल ऑलरेडी एक साल का कोर्स कर रखा है, तभी आपको इस कोर्स को लेना चाहिए। It's, it's the toughest course but it gives you your career wings, है ना। यहाँ पर हमने अपना यूआरएल एंटर कर दिया है। इसके बाद हमें सिर्फ कैंपेन नाम और देना है, तो मैं दे देता हूँ इसे नाम ट्यूटोरियल एंड परफ मैक्स। काफ़ी सारे लोग परफ मैक्स इसको बोलते हैं, पी मैक्स बोलते हैं। बड़े अच्छे अच्छे क्यूट निकनेम दिए हुए हैं, बहुत ही डार्लिंग टाइप का ये एड कैंपेन टाइप है। So okay, let the page load, right. Wait कर लेते हैं दो मिनट, सांस लेते हैं, एक सांस अंदर एक सांस बाहर, तब तक ये जो पेज है लोड हो जाएगा। सो, यहाँ पर बिडिंग का ऑप्शन, सो ये पेज लोड हो चुका है और हमें मिल रहा है सबसे पहले बिडिंग का ऑप्शन, यानी कि आप कैसे बिडिंग करवाना चाहते हैं। कन्वर्जन यानी कि जो बिडिंग होगी, जो गूगल इस एड के प्लेसमेंट के लिए बिड करेगा अमाउंट, वो हमेशा कन्वर्जन को ध्यान में रखी होगी, यानी कि आप कितना ज्यादा कन्वर्जन चाहते हो, आपके कन्वर्जन बढ़े। अगर गूगल को लगता है कि मैं एड दिखाऊंगा, चाहे मुझे you know twenty rupees खर्च करने पड़े या ट्वेंटी टू रुपीज़ खर्च करने पड़े या इवन थर्टी रुपीज़ पर क्लिक खर्च करने पड़े, लेकिन कन्वर्जन अगर हो जाएगा तो गूगल अपने आप स्पेंड करेगा, right. This is the conversion concept. But उसके साथ में दूसरा ऑप्शन है कन्वर्जन वैल्यू। कन्वर्जन में बेसिकली जो भी आप कन्वर्जन सेट करो, लेट्स से आपका गोल है सेल करना, तो यहाँ पर सेल कराने की तरफ फोकस करेगा। बट कन्वर्जन वैल्यू का मतलब है कि ज्यादा से ज्यादा रेवेन्यू निकालने की कोशिश करेगा। सो रेवेन्यू तभी होगा जब आपके एड पर कम बजट में क्लिक होंगे, राइट, और आपकी सेल होगी। तो यहाँ पर जो है वो थोड़ा सा कंजर्वेटिव रहने की कोशिश करता है और कन्वर्जन में चाहे जितने पैसे लग जाएं एड में, लेकिन आपको सेल निकाल के देगा, <laughs> राइट। तो ये दोनों ही अलग-अलग कॉन्सेप्ट हैं और हम बिडिंग टाइप के बारे में आगे आने वाले वीडियोस में स्पेसिफिकली बात करेंगे, जहां पर सिर्फ और सिर्फ बिडिंग टाइप की बात होगी। सो अभी फिलहाल के लिए राइट नाउ मैं कन्वर्जन सेलेक्ट कर लेता हूं और इसके बाद यहाँ पर एक चेकबॉक्स दिखाई दे रहा है, set a target cost per action.
राइट। यानी कि गूगल ये एक्स्ट्रा लेवल कंट्रोल दे रहा है कि आप एक टारगेट लेवल सेट कर सकते हो। दैट लेट्स से मैं गूगल को बता रहा हूं कि अगर Performance Max कैंपेन इस कोर्स को सेल करने के लिए चलाते हो तो ज्यादा से ज्यादा I can spend five hundred rupees. Sample की बात कर रहा हूं मैं, एक्चुअली में एग्जैक्टली इसको मान के नहीं चलना है, right. This is not per day budget, this is cost per action, यानी कि एक बार के एक्शन के लिए, ठीक है। एक्शन क्या है? कन्वर्जन। सो एक बार के लिए आप पांच सौ रुपए दे दी हो। नाउ यहाँ पर एक और ऑप्शन बहुत अच्छा सा है जो है optimize campaign for acquiring new customer, यानी कि आपका एड नई नई ऑडियंस को दिखाया जाएगा रेदर देन उन लोगों के जो ऑलरेडी आपका एड देख चुके हैं या लैंडिंग पेज पर क्लिक कर चुके हैं, राइट। एड का जो ऑप्टिमाइजेशन होगा वो ज्यादा से ज्यादा यूनिक ऑडियंस के ऊपर होगा। सो लेट्स से कि अगर मेरा ये जो प्रोडक्ट है वो यही कोर्स है, तो यहाँ पर मैं इस ऑप्शन को टिक ऑफ रहने दूंगा। क्यों? बिकॉज एक स्टूडेंट जरूरी नहीं है कि एक बार ऐड देखते ही तुरंत ही परचेज कर ले। इट्स एटीन थाउजेंड रुपीज का प्रोडक्ट है, तो इसको परचेज करने से पहले ऑडियंस दो तीन बार देख सकती है, सुन सकती है, समझ सकती है। Maybe audience will compare my course with some other course and then इसके बाद वो आकर परचेज करेंगे। सो इट्स फाइन अगर एक ही ऑडियंस को बार बार वो ऐड दिखाया जा रहा है। बट लेट्स से कि अगर मैं कोई मोबाइल फोन कवर जैसा प्रोडक्ट सेल कर रहा होता, राइट, जहां पर सस्ता प्रोडक्ट जिसको यूजर एक बार देखता, अच्छा लगता, परचेज कर लेता या फिर नहीं परचेज करता है, तो ऐसे कैंपेन में इट मेक्स सेंस कि आप इस ऑप्शन को यूज करें और अपने एड को ज्यादा से ज्यादा नई ऑडियंस तक लेकर जाएं, ठीक है। जैसे ही इस ऑप्शन को टिक करता हूं, यहां पर एक दूसरा ऑप्शन टिक दिखाई दे रहा है। क्या दिखाई दे रहा है? Bid higher for new customer than existing one, यानी कि एग्जिस्टिंग कस्टमर्स के लिए कम बिडिंग अमाउंट रख सकता है गूगल, लेकिन नए कस्टमर्स के लिए ज्यादा बिडिंग अमाउंट रखेगा ताकि आपका एड जरूर दिखाया जाए। This is default value, okay. And then इसके बाद दूसरा ऑप्शन है only bid for new customer, यानी कि वो पुराने campaigns को तो देखेगा भी नहीं, उनकी तरफ ध्यान ही नहीं देगा, है ना, उनको इग्नोर कर देगा, सिर्फ नए कस्टमर्स के लिए। नाउ यहां पर आप देख रहे हो, यहां पर एक रेड अलर्ट दिखाई दे रहा है कि ये कैंपेन तो रन ही नहीं हो पाएगा, क्योंकि अभी राइट नाउ कोई कस्टमर लिस्ट हमने बनाई ही नहीं, हमने बताया ही नहीं है गूगल को कि भाई हमारे एग्जिस्टिंग कस्टमर कौन है, तो इग्नोर किसको करेगा, है ना। तो इसीलिए यहाँ पर जो गूगल का एक जो रिकमेंडेड मेथड है वो बेसिकली हमेशा ऐसा होता है जिसमें आपका पैसा ज्यादा खर्च हो। एकदम सीधी साफ खुली बात जो है, मोरल ऑफ द स्टोरी है कि गूगल सारे उन्हीं ऑप्शन को रिकमेंडेड बताता है जो हो सकता है आपको रिजल्ट दें। ऐसा नहीं है वो नुकसान वाली चीज नहीं बताएगा, लेकिन पहला फायदा गूगल का खुद का होगा। यहाँ पर देखो, अगर आप सिर्फ only bid for new customer करते हो तो इसका मतलब आप पुराने कस्टमर्स को ऐड नहीं दिखाओगे। अगर ऐड नहीं दिखाओगे तो क्या होगा, बजट नहीं खत-, खत्म होगा, और अगर बजट नहीं खत्म होगा तो गूगल का ही तो नुकसान हुआ। और अगर आप यहाँ पे कर देते हो तो एक तो वो पुराने कस्टमर्स को ऐड दिखाकर भी पैसे ले रहा है आपसे, और नए कस्टमर्स के लिए ज्यादा बिडिंग अमाउंट लेकर भी पैसे ले रहा है। जब भी गूगल कहीं पर भी ऐड दिखा रहा है ऐसा, तो ऐसा तो है नहीं कि किसी और को भी जाकर पैसे दे रहा है।
Right. In case of display ads ठीक है, वेबसाइट ओनर्स के साथ में शेयर करना पड़ता है, बट यूट्यूब पर, जीमेल पर, गूगल सर्च पर, यहाँ पर जब आपके ऐड दिखाई जाते हैं तो सारा पैसा टोटल किसके पास जाता है? सिर्फ गूगल के पास, राइट। तो इसीलिए वो हमेशा इस टाइप की सेटिंग्स को ऑन रखते हैं। इसीलिए आपको हर ऑप्शन को सीखना जरूरी है ताकि आप वो रिकमेंडेड रिकमेंडेड पर से टिक करते जाओगे तो हो सकता है आपका बेनिफिट हो, हो सकता है ना हो, लेकिन गूगल का बेनिफिट जरूर होगा, ठीक है। थोड़ा सा डिटूर जरूरी ताकि आप जो उनकी स्ट्रैटेजी, जो क्रोनोलॉजी है ना, वो समझते चलो। <laughs> इसके बाद ठीक है, यहाँ पर अभी हम इसे सेलेक्ट रहने देते हैं और इसके बाद मैं क्लिक कर देता हूँ नेक्स्ट बटन पर। नाउ यहाँ पर लोकेशन वाली टारगेटिंग आ गई। Location targeting I don't think मुझे बताने की जरूरत है, ऑलरेडी आप लोग जानते हैं। यहाँ पर हम अभी इस ट्यूटोरियल के लिए इंडिया सेलेक्ट कर लेते हैं और इसके बाद आगे बढ़ते हैं। अब मैं बार बार कह रहा हूँ कि ये सारे के सारे वीडियो ट्यूटोरियल सीक्वेंस में बनाए गए हैं, इसीलिए हर सीक्वेंस में हम उस सेटिंग को एक्सप्लेन नहीं करते हैं जिन्हें पहले एक दो दो तीन चार वीडियोस में ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुके हैं। जो ये जितनी भी सेटिंग्स हैं यहाँ पर कंट्री वाली, ये ऑलरेडी मैं एक्सप्लेन कर चुका हूँ, इसलिए दोबारा एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ। आप पुराने वीडियोस भी देखें जिससे आपको पूरा फायदा मिले हर वीडियो का। इसके बाद language setting, I am not going to explain this at all, अपने आप बन गई, ठीक है। यहाँ पर एक ड्रॉप डाउन वाला है ऑटोमेटिकली क्रिएटेड एसेट्स का, ठीक है। यहाँ पर हम जब टिक करते हैं और ये क्या है कि ये अभी बाय डिफॉल्ट ऐड होने लगा, ठीक है। पहले कुछ दिनों तक अभी ये बीटा में था जहां पर आपको ऑन करना पड़ता था, अब ये बाय डिफॉल्ट ओपन है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि गूगल आपकी लैंडिंग पेज से टेक्स्ट, इमेज, वीडियो, जो भी चीजें वहां पर हैं उसको लेकर आपके ऐड के लिए एसेट्स खुद से बना लेगा। सो अगर कोई इमेज आपके लैंडिंग पेज पर यूज हुई थी तो उसको यूज करेगा और आपके लिए हो सकता है ऐड के लिए उस इमेज को यूज करके यहाँ पर ऐड बना ले, ठीक है। अगर आपने कोई बढ़िया पंच लाइन है, हेडलाइन है, कोई टेक्स्ट है, पैराग्राफ है, कोई कोट है वगैरह आपने अपने लैंडिंग पेज पर यूज की हुई है तो उस टेक्स्ट को उठाकर यहाँ पर यूज कर सकता है, ठीक है। सो, अगर ये ऑप्शन टिक है तो इसका मतलब है कि आपके लैंडिंग पेज से सारा कंटेंट उठाकर ऐड बनाने में यूज कर सकता है Performance Max कैंपेन, यानी कि आपका जो एड एसेट बनाने में जो टाइम लगने वाला था वो थोड़ा सा बच जाता है, है ना। आपको नहीं पता कि किस टाइप का एड एसेट, किस टाइप का ग्राफिक, किस टाइप का लुक आपके एड पर जचने वाला है, ऑडियंस ज़्यादा बेहतरीन रिएक्ट करेगी, ये काम आपकी तरफ से गूगल कर लेता है। नाउ जो एक दूसरा ऑप्शन है वो है फाइनल यूआरएल का, यानी कि ज़रूरी नहीं है कि गूगल Performance Max कैंपेन में वही लैंडिंग पेज यूज़ करे जो अभी आपने दिया है। अगर गूगल के सिस्टम को लगता है कि किसी और दूसरे रेलेवेंट पेज पर भेज कर ऑडियंस को ज़्यादा कन्वर्ट करा सकता हूँ, यानी कि परफॉर्मेंस मैक्सिमम करा सकता हूँ, Performance Max करा सकता हूँ, तो ये वहां पर उस रेलेवेंट यूआरएल पर भेज सकता है, राइट। अगर आप चाहते हो कि नहीं, आपका जो यूजर है, जो आपका विजिटर है, आपके ऐड को देख रहा है, वो सिर्फ और सिर्फ इसी लैंडिंग पेज पर क्लिक करे जिसको आप दे रहे हो ऐड में, तो इसको टिक ऑफ कर दो, ठीक है। फिर इसको ऑन करने की जरूरत नहीं है।
अभी फिलहाल एग्जांपल के लिए मैं इसे ऑन कर लेता हूँ। यहाँ पर एक ऑप्शन दे रहा है एक्सक्लूड सम यूआरएल्स। लाइक अगर आप नहीं चाहते हो कि आपकी वेबसाइट पर कोई एक ऐसा पेज है राइट जिस पर नहीं, जिसको ना यूज करे लैंडिंग पेज के लिए। For example let's say privacy policy, terms and condition. I am not saying कि आपको प्राइवेसी पॉलिसी या टर्म्स एंड कंडीशन यूज करना चाहिए, बिकॉज गूगल सिस्टम अपने आप ही प्राइवेसी पॉलिसी और टर्म्स एंड कंडीशन पेजेस को नहीं यूज करेंगे as landing page. But example के लिए मान लेते हैं कि अगर आपकी वेबसाइट पर कोई भी ऐसा पेज है जिसको आप नहीं चाहते हो कि ये कतई किसी भी हाल में यूज किया जाए एड्स के लैंडिंग पेज में, तो यहाँ पर आप एक्सक्लूड भी कर सकते हो उन सारे यूआरएल्स को। ठीक है, आप यहाँ पर सीधे सीधे एक एक यूआरएल को एंटर कर सकते हो। Let's say H T T P S aim dot Amit Tiwari dot net and let's say I have some landing page जो डिजिटल मार्केटिंग कोर्स के लिए है। ठीक है, तो मैंने यहाँ पर इसे एक्सक्लूड कर दिया, ऐड कर देता हूँ, या ऐड हो गया। अब इस पेज को Performance Max कैंपेन में एज लैंडिंग पेज नहीं यूज किया जाएगा। या फिर आप रूल्स भी सेट कर सकते हो कि लेट से आपके सारे यूआरएल्स में लेट से एक, एक कोई कैटेगरी है ब्लॉग, और आप नहीं चाहते हो कि ब्लॉग कैटेगरी का कोई भी यूआरएल जो है वो यूज किया जाए Performance Max कैंपेन में एज लैंडिंग पेज, तो यहाँ पर आप रूल सेट कर सकते हो। URL contains what contains blog, ये सेट कर दिया मैंने। तो अब क्या है कि जो भी कोई भी ऐसा यूआरएल होगा जो स्लैश ब्लॉग स्लैश करके चालू होता है तो यहाँ पर अपने आप नहीं आएगा। ठीक है, आपको सिर्फ क्लिक करना होगा अप्लाई बटन पर और ये रूल अप्लाई हो जाएगा। तो it's a very good unique useful option, right. Now इसके बाद मोर सेटिंग्स का भी दिखाई दे रहा है ऑप्शन, इसको भी देख लेते हैं क्या क्या है। Ad schedule, you know that already, I am not going to explain. Start और एंड डेट आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। पेज फीड्स, यानी कि आप अपने पेजेस की फीड्स को ऐड कर सकते हो अपने कैंपेन के लिए। नाउ अनफॉर्चुनेटली अभी जो हम लैंडिंग पेज यूज कर रहे हैं उसमें कोई भी फीड वाला यूआरएल नहीं है, अदरवाइज आप यहाँ पर ऐड कर सकते हो। हम किसी और दूसरे वीडियो में इसे एक्सप्लेन कर लेंगे ज़्यादा डिटेल में। आ, इसके बाद और मोर सेटिंग्स देखते हैं। ब्रांड एक्सक्लूजन, तो अभी brand exclusion basically brand safety वाले ऑप्शंस होते हैं जिनको अलग वीडियो में देखेंगे। तो यहाँ पर जितने भी यूजफुल ऑप्शन आप देख सकते थे, आपको देखने चाहिए थे, जानने चाहिए थे, वो सारे हमने देख लिए हैं। क्लिक करेंगे नेक्स्ट बटन पर और देखते हैं कुछ और ऑप्शंस। नाउ यहाँ पर जो हमने लैंडिंग पेज का यूआरएल दिया था aim dot amit tiwari dot net slash courses slash advance digital marketing, उसके बेस पर यहाँ पर ऑलरेडी अपने आप कुछ कीवर्ड की जो थीम्स हैं वो यहाँ पर सेलेक्ट कर ली हैं। ठीक है, internet marketing, training and certification, online education and degree programs, vocational training and trade schools, computer education, सारे गलत हैं। <laughs> ये खूबी है एआई के एलएलएम सिस्टम की कि वो कभी एक्यूरेट होगा तो बहुत अच्छा होगा और नहीं होगा तो बिल्कुल ही खराब होगा, राइट। तो हम इन सबको कट कर लेते हैं, हटा देते हैं। Digital marketing course, enter button press करने के साथ ही आप कीवर्ड को ऐड करते जाएंगे। So digital marketing course, enter, digital marketing classes and then SEO course, advanced digital marketing course, and PPC course, Facebook ads course, Meta ads course, Instagram ads course, a lot of options are here, right? आपको 20 कीवर्ड्स तक ऐड करने का ऑप्शन मिल रहा है। Basically these are not keywords, you are selecting keyword themes और प्रोडक्ट और सर्विसेज जो आपके ऐड में अपीयर होनी चाहिए। सो स्मार्ट campaigns में इनको कीवर्ड थीम्स बोल देते हैं, यहाँ पर हमने प्रोडक्ट और सर्विस बोल रहे हैं, but these are not keywords. Always remember these are not keywords. It's an A I enabled ad campaign जिसमें बहुत सारी चीज़ें गूगल के हाथ में रहने वाली हैं। तो आपको यहाँ पर कीवर्ड नहीं ऐड करने हैं, आपको प्रोडक्ट या सर्विस या कीवर्ड थीम्स ऐड करनी है, ठीक है। इसके बाद what makes your product और service unique, what are those things, what are those qualities जिसकी वजह से आपका प्रोडक्ट ज़्यादा यूनिक है। फॉर एग्जांपल, अगर मैं अपने कोर्स की बात करूं तो हमारी जो स्पेशलिटी है, नंबर वन, मैं ही पढ़ाता हूँ, सारी क्लासेस लाइव होती हैं, और उसके अलावा जो हमारा जो सिलेबस है वो बहुत एडवांस्ड होता है, बहुत ज़्यादा टेक्निकल होता है, डीप इन्फॉर्मेशन मिलती है, इन डेप्थ इन्फॉर्मेशन मिलती है, सारी क्लासेस प्रैक्टिकल होती हैं, बहुत सारे क्विजेज वगैरह होते हैं जिसको आप देखकर प्रैक्टिस करके और अपने स्किल्स को इम्प्रूव कर सकते हैं। And all of this is at really affordable price. I mean 18,000 for advanced digital marketing course, no, it shouldn't be at that price. But then again हमारा जो गोल है वो है ज़्यादा से ज़्यादा ऑडियंस तक इस एजुकेशन को पहुंचाना है, because, because money making हम सर्विसेज से करते हैं। So this is there just for the education purpose. So now यहाँ पर हम अपने खुद की यूनिक यूएसपीज के बारे में खुद ही अपना बखान करेंगे, खुद ही अपना गुणगान करेंगे। So our digital marketing course is conducted by Amit Tiwari. All of our classes are conducted live. Our syllabus is most updated and comprehensive so that you can gain the extra edge. Not you, students can get extra edge in their professional life. Our course offers advanced SEO training, advanced PPC training, and so on. You know, you get the idea. Basically, इस टेक्स्ट को यूज करके गूगल का LLM system आपके ऐड के लिए नई नई हेडलाइंस और डिस्क्रिप्शन को बनाएगा। ये आपसे अपना काम करवा रहे हैं, आपने लैंडिंग पेज का लिंक दे दिया है, लेकिन ये लैंडिंग पेज से सारी इन्फॉर्मेशन को एक्यूरेटली नहीं निकाल सकते, इसीलिए आपसे ये जो पूरा 3000 वर्ड्स का जो कंटेंट है इसको लिखवा रहे हैं। नाउ यहाँ पर आ जाता है एक और इंपॉर्टेंट स्टेप, जहां पर ये आपसे पूछ रहा है, या इसने आपकी वेबसाइट को पूरा विजिट कर लिया, राइट, और वेबसाइट को विजिट करने के बाद जो भी कंटेंट मिला है, नॉट जस्ट लैंडिंग पेज बल्कि सोशल मीडिया वाले जो पेजेस हैं उनको भी इसने यहाँ पर लिस्ट में रखा हुआ और आपसे पूछ रहा है कि क्या इन पेजेस से इंफॉर्मेशन निकाल लूँ मैं ऐड बनाने के लिए। फॉर एग्जांपल इंस्टाग्राम वाला पेज है, जो ट्विटर डॉट कॉम वाला पेज है, लैंडिंग पेज का खुद का यूआरएल, यहाँ से वो कंटेंट निकाल लेगा। नाउ मैं नहीं चाहता हूँ कि भाई फेसबुक डॉट कॉम पर जो पेज है हमारा उससे भी कंटेंट निकाला जाए, बिकॉज उस पर कंटेंट तो मेरे ख्याल से मैंने खुद ही दो तीन साल से नहीं पोस्ट किया होगा फेसबुक पर कुछ भी। तो यहाँ पर मैंने इसे चेक ऑफ कर दिया। तो अब गूगल सिस्टम लैंडिंग पेज से इमेजेस निकालेगा, कंटेंट निकालेगा, इंस्टाग्राम से निकालेगा, ट्विटर से निकालेगा, मैं नहीं बोल रहा एक्स <laughs> राइट, बट फेसबुक से नहीं निकालेगा, ठीक है। सो हम यहाँ पर आने के बाद अब हम स्किप कर सकते हैं, यानी कि ये सारे ऑप्शंस यूज नहीं होंगे, राइट, या फिर हम जनरेट एसेट्स बटन पर क्लिक कर सकते हैं। तो जनरेट एसेट्स बटन पर क्लिक करते हैं इस तरह से, और यहाँ पर हम एसेट ग्रुप को एक नाम दे देते हैं। ये बेसिकली आपके एसेट्स का group, asset group ad group नहीं है। क्यों? क्योंकि आपने अभी तक जितनी भी इंफॉर्मेशन दी है इस ऐड को बनाने के लिए, कैंपेन सेटिंग्स के बाद ऐड बनाने की जो आपने इंफॉर्मेशन दी है, जो आपने लैंडिंग पेज दिया है, उसको यूज करके एसेट्स बनाई जा रही है, राइट। सो ये एसेट में इमेज भी है, टेक्स्ट भी है, लैंडिंग पेज भी है, सब कुछ है, हेडलाइन वगैरह, एवरीथिंग इज देयर। अभी हम नीचे स्क्रॉल करके देखते हैं, but this right now this group has to have a name. So यहाँ पर इसे नाम देता हूँ एडवांस्ड, या सीधे सीधे सिंपल नाम देते हैं एडवांस डिजिटल मार्केटिंग, जो यहाँ पर हमारे कोर्स का लैंडिंग पेज का भी स्लग है, और A D M and ad one, ठीक है। इस तरह से अपने हमेशा एसेट ग्रुप को या एड ग्रुप को या किसी भी चीज़ को नाम हमेशा ऐसा देना चाहिए ताकि आप छः महीने बाद, एक साल बाद भी अगर उस एड ग्रुप या उस कैंपेन के नाम को देखो तो आपको याद आ जाए कि इसका नाम ऐसा क्यों रखा था, इसके अंदर क्या हो सकता है। तो यहाँ पर मैंने अच्छा सा नाम दे दिया है A D M ad two, and then इसके बाद हम नीचे की तरफ थोड़ा सा स्क्रॉल करते हैं और देखते हैं कि जो हमारी हेडलाइन बनी वो कैसी बनी। Digital marketing classes, online marketing course, aim advance marketing, S E O training online, best S E O course online, advanced S E O training, career opportunities, get lifetime access, Instagram ads course, Meta ads course, full course price, get a comprehensive course, lifetime course validity, Facebook ad course. Um, too good. And if you are not happy with any of these headlines, आप डायरेक्टली भी चेंज कर सकते हो। लाइफ टाइम एक्सेस की जगह वैलिडिटी कर सकता हूँ मैं, राइट, मैंने चेंज कर दिया। एंड साथ ही में अगर आपको कोई भी नहीं अच्छी लग रही तो आप इस जनरेट हेडलाइन बटन पर क्लिक करेंगे और फिर से दोबारा से जनरेट करने की तरफ आगे बढ़ जाए। यहाँ पर आप थोड़ा बहुत डिस्क्राइब करके और इसके बाद दोबारा से जनरेट कर सकते हैं और उनमें से किसी को भी यूज कर सकते हैं। सो, आपने आप गूगल प्रोवाइड कर रहा है आपको हेडलाइन और कंटेंट बना के, लेकिन अगर आप उससे खुश भी नहीं हो तो आप नया भी कुछ बना सकते हो, परफेक्टली पॉसिबल, ठीक है। नीचे आ जाते हैं, लॉन्ग हेडलाइंस देख लेते हैं। पांच लॉन्ग हेडलाइंस भी यहाँ पर आपको बना कर दे दी हैं गूगल ने। Join the advance digital marketing course at A I M for eighteen thousand, right, learn how to use A I in digital marketing to increase sales. तो काफी सारा बना हुआ है कंटेंट, लेकिन लेट्स से कि हमें ये थोड़ी लॉन्ग हेडलाइन उतनी अच्छी नहीं लग रही है। फोर्टी थ्री वर्ड्स का ही सिर्फ है, और ये यहाँ पर फोर्टी फोर वर्ड्स का है, ये फोर्टी वर्ड्स का, नाइन्टी वर्ड्स की जगह है।
मैं वर्ड्स बोल रहा हूँ, कैरेक्टर होना चाहिए। सो यहाँ पर 90 कैरेक्टर की जगह है, बट हम बहुत ही कम लिख रहे हैं। सो मैं दोबारा से एक बार क्लिक करता हूँ जनरेट लॉन्ग हेडलाइन बटन पर, और यहाँ पर यू नो लिख देता हूँ, थोड़ा सा आइडिया देता हूँ क्या हो सकता है। So I will type our students get training about advanced Google search console uses, Google Analytics uses, and advanced schema data training. Also we train students गलत हो गया in advanced Google Ads, Facebook Ads, Meta Ads and so on. इसके बाद जनरेट बटन पर क्लिक कर देते हैं। I usually get this question कि अगर मैं यूट्यूब पर इतना ज़्यादा ऑलरेडी डिटेल में पढ़ा रहा हूँ तो फिर कोर्स के अंदर और क्या एडवांस होगा। But thing is that you will never ever find out if you won't join, right? सिर्फ इतना ही नहीं है, एड्स अपने आप में बहुत कॉम्प्लेक्स जीव है, जहाँ पर कुछ तो चीज़ें ये यहाँ पर क्लिक किया और ऐसा किया, ये ऑप्शन किया, बट एक बैकग्राउंड अंडरस्टैंडिंग होना बहुत ज़रूरी है, एक मार्केटर पर्सपेक्टिव होना ज़रूरी है जिसमें आप अपने क्लाइंट की वेबसाइट पर या उसके प्रोडक्ट के बारे में बैठ कर देख कर सोच सकते हो। एड कैंपेन हमेशा दिमाग में बनता है, ये जो हम कर रहे हैं ये प्रोसेस है, ये टूल है, राइट। जब Google Ads नहीं होता था तो भी लोग सेल करते थे, करते थे नहीं करते थे। सो मार्केटिंग एड्स दिमाग में बनते हैं, वो अंडरस्टैंडिंग डेवलप करना बहुत ज़रूरी है। I can't create a YouTube video series where I see कि okay I am going to develop your understanding और you know comprehension about ads, running ads. But if I uh, do a video series where I say Google Ad series, a lot of people are going to click on it. आपने खुद क्लिक किया है। So that is why courses are important. Uh, anyways, अभी राइट नाउ फिलहाल के लिए हम क्लिक कर लेते हैं जिनको हमें यूज, जिनको हमें हटाना है। यहाँ पर हमने नए हेडलाइंस को जनरेट किया है, सो, मैं इन्हें हटा देता हूँ जो अभी हमने यहाँ पर बनाए हुए हैं, ऑलरेडी यूज़ कर रखे हैं, इसे हटा देते हैं एक एक करके। ये ठीक रहेगा, थोड़ा सा लंबा भी है, यूज़ कर लेते हैं और यहाँ पर क्लिक करते हैं, राइट। ठीक है, यहाँ पर हमने पांच हेडलाइन और क्रिएट कर ली, एक और है, इसके बाद सेव कर देते हैं तो सारी की सारी जो नई हेडलाइन है वो यहाँ पर आ गई। नाउ 58, 77, 59, 65, ये एक छोटी सी है, इसे बड़ा कर सकते हैं, बट अभी फिलहाल ट्यूटोरियल के हम इसे ऐसे रहने देते हैं। नाउ अगेन यहाँ पर डिस्क्रिप्शन, ये डिस्क्रिप्शन भी अपने आप गूगल के एलएलएम ने अपने आप लिखे हुए हैं, और जितने भी डिस्क्रिप्शन है इनको अगर आप चाहें तो दोबारा से उसी सेम प्रोसेस को यूज़ करके फिर से दोबारा से जनरेट कर सकते हैं, <laughs> राइट। अभी के लिए इसे यूज़ कर लेते हैं। नाउ यहाँ पर रिकमेंडेड इमेजेस आपको मिल रही है, राइट। देखो इमेजेस जीरो बाई ट्वेंटी, यानी कोई इमेज अभी है नहीं, बट आपको सजेशन मिल रहा है इतनी इमेजेस के। कौन कौन सी इमेजेस हैं? एक ये है, एक ये है, ये है, ये है। नाउ यहाँ पर एक थोड़ा सा ध्यान दीजिए, ये इनहांस फ्रॉम यूआरएल यानी कि पेज पर मिला होगा। ये फ्री स्टॉक इमेज है जो गूगल यूज कर रहा है, ये फ्री स्टॉक इमेज है जो गूगल यूज कर रहा है, ये भी फ्री स्टॉक इमेज जो हमारे ऐड के अपने खुद के कंटेंट के बेस पर गूगल ने स्टॉक इमेज वेबसाइट से डाउनलोड करके यहाँ पर यूज करनी शुरू कर दी है, और ये जनरेटेड है, है ना, ये एलएलएम ने खुद से गूगल के सिस्टम ने जनरेट किया है।
Okay, so A I images use हो रही हैं, फिर अगेन फ्री स्टॉक इमेज है, बट ये इनहांस्ड फ्रॉम यूआरएल, यानी कि ये पर्टिकुलर इमेज इनको लैंडिंग पेज पर मिली। ये देखो यहाँ पर लैंडिंग पेज पर ये इमेज है और इसको सिर्फ इन्होंने कलर करेक्ट करके बेटर तरीके से यूज कर रहे हैं। सो, आप देख सकते हैं कि आपके एड कैंपेन के लिए गूगल ने ऑलरेडी इमेजेस या तो बना ली या तो मांग ली या तो फिर आपकी लैंडिंग पेज से उधार ले ली। आपको क्या करना है, सिर्फ सेलेक्ट ऑल। अगर आप सारी इमेजेस आपको अच्छी लग रही हैं तो सेलेक्ट ऑल करके आप सारी इमेजेस को एक बार में सेलेक्ट कर सकते हो, सब यूज हो जाएंगी। अभी देखना यहाँ पे साइड में ये जो प्रीव्यू है दिखाई देने लगेगा, राइट। अब इसके बाद नीचे आ जाते हैं लोगो, लोगो भी ऑलरेडी सिलेक्टेड है, business name aim Amit institute of marketing, हमने यहाँ पर नाम रख लिया, बट ये बहुत लंबा हो रहा है। ओके ठीक है, ए I am classes ही कर लेते हैं भाई, उनके एल एल एम सिस्टम ने ज़्यादा अच्छा सिलेक्ट कर लिया था ऑलरेडी। इसके बाद यहाँ पर वीडियोस का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आप यहाँ पर वीडियो ऐड कर सकते हैं। वीडियो कैसे ऐड करने, यहाँ पर हम क्लिक करेंगे और इसके बाद आप वीडियो यहीं पर एसेट में से निकाल लेते हैं। अभी हमने ऑलरेडी दो चार एड campaigns में यूज़ किया तो यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, हम इसको सेव कर लेते हैं। जब भी आप किसी और दूसरे वीडियो में ऐड यूज़ कर रहे हो तो यहाँ पर भी आपको रिकमेंडेशन मिल जाता है। इसके बाद साइट लिंक्स का ऑप्शन है, आप साइट लिंक्स भी ऐड कर सकते हो। हमने एक साइट लिंक यहाँ पर ऑलरेडी बनाई हुई थी, यहाँ पर दिखाई दे रही है, हम इसी को यूज कर लेते हैं। बट हमने साइट लिंक ऑलरेडी एक वीडियो कैंपेन में ऑलरेडी बना के आपको दिखाई हुई है, आप उसी सेम प्रोसेस को यूज करके साइट लिंक बना सकते हो। इसके बाद यहाँ पर आ जाता है कॉल टू एक्शन का ऑप्शन। अगर आप इस ड्रॉप डाउन पर क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पर learn more, get quote, apply now वगैरह वगैरह वाले ऑप्शन दिखाई देते हैं। लेकिन जो पहला ऑप्शन दिखाई दे रहा है वो है ऑटोमेटेड का, यानी कि अपने आप ही सिस्टम डिसाइड करेगा मेरे को कौन सा बटन डालना है। तो इसी को ऑटोमेटेड पर ही क्लिक रहने दो, वैसे भी एआई वाला सब कुछ चल रहा है, ठीक है, ये हो गया। नाउ इससे पहले मैं नीचे और दूसरे ऑप्शन पर जाऊं, यहाँ पर हम देख लेते हैं कि ये जो ऊपर प्रीव्यू दिखाई दे रहा है, ये प्रीव्यू बहुत अलग-अलग प्लेसेस के लिए, यूट्यूब के लिए भी प्रीव्यू दिखाई दे रहा है आपको कि यूट्यूब पर आपका ऐड कैसा दिखाई देगा। ओके, यूट्यूब के अलावा जीमेल पर कैसा ऐड दिखाई देगा, ये यहाँ पर दिखाई दे रहा है। ओपन होगा ऐड तो ऐसा दिखाई देगा और क्लोज होगा तो ऐसा दिखाई देगा, दोनों ही तरह के ऐड दिखाई दे रहे हैं। इसके बाद सर्च वाला ऑप्शन भी दिखाई देगा कि सर्च में मेरा ऐड कैसा दिखाई दे सकता है, डिस्प्ले कैंपेन में मेरा ऐड कैसे दिखाई दे सकता है, और उसके अलावा डिस्कवर में मेरा ऐड कैसे दिखाई दे सकता है। सब कुछ यहाँ पर मिल रहा है, राइट। नीचे आते हैं, थोड़ा सा आप स्क्रॉल करते हैं। ये प्रीव्यू बहुत जरूरी होता है ताकि आप एक्चुअली में देख सकें कि आपका जो ऐड है वो इंप्रेसिव लग भी रहा है नहीं लग रहा है। ऐड का इंप्रेसिव होना बहुत जरूरी है, अदरवाइज ये सारी की सारी टेक्निक, ये ट्रिक्स सब धरी धरी रह जाएगी। अगर लोगों को ऐड देखने के बाद अच्छा ही नहीं लग रहा है तो चाहे जितना अपीयर हो जाए लोग उसके ऊपर क्लिक नहीं करेंगे, आपको लीड नहीं मिलेगी, आपको सेल नहीं मिलेगी, रेवेन्यू नहीं मिलेगा, बेनिफिट नहीं मिलेगा, आपका पूरा एड बजट बर्बाद जाएगा। तो इसीलिए ऐड का इंप्रेसिव दिखना बहुत जरूरी है। आ जाते हैं थोड़ा सा नीचे की तरफ स्क्रॉल करते हैं और यहाँ पर सिग्नल्स ऑप्शन दिखाई दे रहा है। सो सर्च थीम क्या होता है? बेसिकली वो वर्ड, वो फ्रेजेस जो लोग गूगल पर आपके प्रोडक्ट्स को सर्च करते टाइम आपके प्रोडक्ट को ढूंढने के लिए यूज कर सकते हैं। दीज आर नॉट कीवर्ड्स, जैसा कि मैंने अभी बताया ये कीवर्ड्स नहीं है, ये कीवर्ड थीम है, सर्च थीम है। सो, कौन पर्सन हो सकता है जो डिजिटल मार्केटिंग के कोर्स को या उसके कोर्स के बारे में इंक्वायर करना चाहेगा, राइट। कैसे करेगा search? Digital marketing course use कर सकता है वर्ड को सीधे, राइट, या फिर लर्न डिजिटल मार्केटिंग, या फिर SEO course, advanced SEO course, इस तरह के ही कुछ फ्रेजेस को यूज कर सकता है। तो हमने इन्हें यहाँ पर ऐड कर दिया। आप 25 थीम्स तक ऐड कर सकते हो, हमने हमने सिर्फ 4 ऐड किए। इसके बाद आ जाता है ऑडियंस सिग्नल का ऑप्शन, जहां पर आप अपना खुद का वेबसाइट का डेटा ऐड करके बता सकते हैं गूगल को कि इस तरह की ऑडियंस मेरे ऐड पर ज़्यादा अच्छा रिएक्ट करेगी। आप ऑडियंस सिग्नल को बहुत अलग-अलग टाइप के एड campaigns के अंदर यूज़ कर सकते हैं, बट अभी तक आपने इस ऑडियंस सिग्नल वाले ऑप्शन को ऐड बनाने के सीक्वेंस में नहीं देखा, क्योंकि Performance Max के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। Performance Max कैंपेन में गूगल का एआई सिस्टम काम कर रहा है, लेकिन एआई सिस्टम हमेशा उसको एक डाटा चाहिए होता है मॉडलिंग के लिए, तो वो किस टाइप की ऑडियंस को आपके ऐड दिखाए ये कैसे पता लगेगा अगर आप अपनी पुरानी ऑडियंस का डेटा प्रोवाइड कर देते हैं, राइट। तो यहाँ पर फर्स्ट पार्टी डेटा का मतलब ये हुआ कि आपकी वेबसाइट पर जो डेटा कलेक्ट हुआ है उसकी बात हो रही है, राइट। आप अपनी वेबसाइट के डेटा को अगर यहाँ पर ऐड कर देते हैं तो गूगल को ये समझने में आसानी होगी कि भाई किस तरह की ऑडियंस को मैं दिखाऊं ये ऐड ताकि वो इस कोर्स को परचेज कर लें। सो एक बार हम क्लिक करते हैं ऐड योर डेटा नाम के बटन पर, और यहाँ पर अगर आपने ऑडियंस सेगमेंट ऑलरेडी बना रखे हैं, ऑडियंस सिग्नल्स को यूज कर रखा है, तो यहाँ पर आप सर्च कर सकते हैं या फिर आप ब्राउज करके भी देख सकते हैं। लेकिन बिकॉज ये एड अकाउंट अपने आप में एकदम नया है, फ्रेश है, यहाँ पर कोई भी ऑडियंस सिग्नल अभी तक नहीं बना हुआ है। सो मैं थोड़ी देर के लिए आपको एकदम बहुत पूरा ऑडियंस सिग्नल के अंदर नहीं लेके जाऊंगा, अदरवाइज आप भटक जाएंगे इस Performance Max कैंपेन से, लेकिन दिखा देता हूँ, अदरवाइज थोड़ा सा जिज्ञासा अंदर बनी रहेगी। सो न्यू सेगमेंट नाम के बटन पर क्लिक कर देता हूँ, एक छोटा सा पॉपअप आएगा और आपको दिखा देता हूँ किस किस टाइप का ऑडियंस सेगमेंट अवेलेबल है। सो अगर आप अपनी जी ए फोर की प्रॉपर्टी यानी गूगल एनालिटिक्स का अकाउंट यहाँ पर कनेक्ट कर देते हैं तो गूगल एनालिटिक्स गूगल एड को बता देगा कि भाई इस इस टाइप का यूजर विजिटर इस वेबसाइट पर आता है, तो आप लैंडिंग पेज के लिए, आप ऐड के लिए इसी टाइप की ऑडियंस सेलेक्ट करो, या फिर आप अपनी खुद की कस्टमर लिस्ट को भी ऐड कर सकते हैं, राइट। या फिर आप जो सेगमेंट्स हैं, जो लीड के सेगमेंट्स हैं, उनको ऐड कर सकते हैं, या फिर यूट्यूब यूजर, अगर आपका कोई यूट्यूब चैनल है जहां पर लोग बहुत सारे ऑलरेडी वीडियोस को देख रहे हैं, तो आप उन लोगों की इंफॉर्मेशन Google Ads के साथ में शेयर करके और इसके बाद सिमिलर ऑडियंस को ऐड दिखा सकते हैं। नाउ उन लोगों की इन्फॉर्मेशन का मतलब ये नहीं है कि यूट्यूब ऑटोमेटिकली उन लोगों की लिस्ट कोई भेजेगा Google Ads के पास, वो एक ऑडियंस का बेसिकली प्रोफाइल शेयर किया जाता है, ये किस टाइप की ऑडियंस है जो इस चैनल पर आ रही है और उसी टाइप की सिमिलर ऑडियंस को टारगेट कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर वेबसाइट विजिटर और ऐप यूजर टाइप का डेटा भी दिया जा सकता है। नाउ ये सारे ऑप्शन ग्रे आउट है बिकॉज अभी अकाउंट बहुत फ्रेश है, इसके पास अथॉरिटी नहीं है, सिर्फ गूगल एनालिटिक्स 4 वाला सेगमेंट ऐड किया जा सकता है। बट अभी हम इसे भी यूज नहीं करेंगे बिकॉज अदरवाइज आप भटक जाएंगे। हम लोग ऑडियंस सेगमेंट को अलग टॉपिक की तरह देखेंगे, पढ़ेंगे, जानेंगे। कैंसिल बटन पर क्लिक कर देते हैं और इसके बाद यहाँ पर आप अपनी ऑडियंस को एक नाम भी दे सकते हैं। अभी जो यहाँ पर आपने ऑडियंस सेलेक्ट की है उसको एक नाम भी दे सकते हैं ताकि आप बाद में भी दोबारा दूसरे Performance Max campaigns में उसे यूज कर सकें। बट अभी हमने ऑडियंस सेलेक्ट ही नहीं करी है तो हम नाम क्या देंगे, राइट। सो हम क्लिक करते हैं नेक्स्ट बटन पर और हम आ गए हैं बजट वाली विंडो पर, जहां पर आपको अपना बजट डिसाइड करना है। मैंने सेलेक्ट किया था 500 रुपीज़ जब मैं कॉस्ट पर एक्शन डिसाइड कर रहा था, राइट। और इसके बाद जो भी मैंने अभी तक जितनी भी रिक्वायरमेंट बताई उसके हिसाब से यहाँ पर वीकली 576 कन्वर्जन चाहने के लिए मुझे डेली 7000 रुपये के आसपास खर्च करने पड़ेंगे, यानी कि 49,000 रुपीज़ पर वीक अगर मैं स्पेंड करता हूँ तो यहाँ पर पर वीक 576 कन्वर्जन मिल सकते हैं। Okay, now I don't understand Google हम सबको हेल्पफुल कंटेंट के लिए इतना बोलते हैं, लेकिन खुद क्यों नहीं हेल्पफुल कंटेंट देता है। अगर यहाँ पर डेली बजट बता रहे हो तो यहाँ पर कन्वर्जन वीकली क्यों बता रहे हो भाई, चाहे जो रीजन हो, लेकिन इसको भी डेली कर दो या फिर यहाँ पर वीकली ले लो, कुछ तो सोचो। खैर एनीवेज, आप गूगल का बताया हुआ एवरेज डेली बजट यूज कर सकते हैं या फिर आप अपर लिमिट और लोअर लिमिट को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। अदरवाइज आप चाहें तो अपना खुद का भी बजट यहाँ पे डिसाइड कर सकते हैं। मैं दो हज़ार रुपये पर डे ही खर्च करने, 310 वीकली कन्वर्जन होंगे, कोई बात नहीं, नहीं चाहिए मेरे को ज़्यादा सेल, इतना ही बजट है मेरा, राइट। संस्कृत में लाइन ऋणम कृत्वा घृतम पिबेत, ऋण लेकर घी नहीं पीना चाहिए। तो ये गूगल को पैसे देने के चक्कर में कर्ज क्यों लेना। तो यहाँ पर दो हज़ार रुपये पर डे का हमने डेली बजट सेट कर दिया है, उसी बजट पर एड रन करेंगे। वीकली 14,000 कॉस्ट आएगी और महीने का साठ हज़ार रुपये लगेगा, ठीक है। इतना सेट करने के बाद नेक्स्ट बटन पर क्लिक करते हैं और देखते हैं कोई एरर है क्या। ये यहाँ पर अभी थोड़ा सा एक्सक्लेमेशन वाला मार्क दिखा रहा है, हो सकता है कोई एरर आए, रिजॉर्ट कर लेगा, नहीं आए कोई बात नहीं, राइट। ये bid higher for new customers, ये थोड़ा सा यहाँ पर अपडेट की जरूरत है, बट कोई बात नहीं, अभी कैंपेन पब्लिश हो जाएगा मेरा। मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया पब्लिश campaigns पर और अब ये कैंपेन पब्लिश हो जाएगा। बढ़िया, done, performance max campaign sorted out. So I hope कि आज के बाद जब भी आप Performance Max टाइप के एड्स को बनाएंगे Google Ads के अंदर तो आपका पूरा बजट एम ही खत्म नहीं हो जाएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में जिसमें हम डिमांड जेन टाइप के एड कैंपेन बनाने की बातें करेंगे और देखेंगे कैसे डिमांड जेन टाइप के ऐड बना सकते हैं Google Ads के अंदर। Thank you so much for watching this part. My name is Amit Tiwari from amittiwari dot net and I will see you next time. Take care.